नमस्कार, इंडिया वॉइस देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ Pooja_Jha. गुजरात में नई सरकार का आज शपथ ग्रहण हुआ है। भूपेंद्र पटेल ने गुजरात के 18वें मुख्यमंत्री के रूप में अपने लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ ली है। उन्हें राज्यपाल आचार्य देवव्रत ने पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। उनके साथ कुल 16 विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली। कनु देसाई, ऋषिकेश पटेल, राघव जी पटेल, बलवंत सिंह राजपूत, कुंवर जी बावलिया, मुलुभाई बेरा, कुबेर डिंडोर, भानुबेन बावरिया ने कैबिनेट मंत्रियों के रूप में शपथ ली है। इसके अलावा हर्ष सांघवी, जगदीश विश्वकर्मा ने राज्य मंत्री के रूप में शपथ ली है। वहीं पुरुषोत्तम सोलंकी, बच्चूभाई खाबाद, मुकेश पटेल, प्रफुल्ल पंसेरिया, भीखू सिंह परमार और कुंवर जी हलपति ने राज्य मंत्री पद की शपथ ली है। तो गांधीनगर में नए सचिवालय के पास हेलीपैड ग्राउंड में शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किया गया और पीएम मोदी की मौजूदगी में सभी मंत्रियों और मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने आज शपथ ली है। बता दें आपको, गांधीनगर के सचिवालय के हेलीपैड ग्राउंड में भव्य शपथ समारोह कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जिसमें मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने दोबारा से गुजरात के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। पीएम पीएम मोदी की मौजूदगी में उन्होंने शपथ ली है। आचार्य देवव्रत जो राज्यपाल हैं, उन्होंने पद की गोपनीयता की उनको शपथ दिलाई है और बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्री और पीएम मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, जेपी नड्डा समेत तमाम दिग्गज नेता यहां पर इस कार्यक्रम में मौजूद रहे। वहीं मैनपुरी लोकसभा का उपचुनाव जीतने के बाद सपा की सांसद डिंपल यादव ने संसद सदस्य के तौर पर आज शपथ ली है। वो अपने पति और समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव के साथ दिल्ली में स्थित संसद भवन पहुंची। सदन की शपथ लेने के साथ ही डिंपल यादव ने कांग्रेस नेता सोनिया गांधी के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया। डिंपल यादव ने सांसद पद की आज शपथ ली। इस दौरान उनके साथ अखिलेश यादव भी मौजूद रहे। वहीं शपथ लेने के बाद सदन लोकसभा में मौजूद सोनिया गांधी के डिंपल यादव ने पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया है।
डिंपल यादव, जो लोकसभा की सदस्य निर्वाचित हुई हूँ, ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगी तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाली हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगी।
वैसे तो कांग्रेस और बीजेपी नेताओं के बीच किसी न किसी मुद्दे को लेकर आरोप प्रत्यारोप का जो दौर है वो जारी रहता है, लेकिन इस दौरान अति उत्साह में नेता कई बार विवादित बयान दे डालते हैं। ऐसा ही एक मामला Madhya Pradesh के पन्ना जिले से सामने आया है, जहाँ पूर्व मंत्री राजा पटेरिया ने कांग्रेसी कार्यकर्ताओं से पीएम मोदी की हत्या के लिए तत्पर रहने की नसीहत दी है। पूर्व मंत्री का ये विवादित बयान सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। वायरल वीडियो में वो साफ कहते हुए दिखाई दे रहे हैं, अगर हमें संविधान बचाना है तो मोदी की हत्या के लिए तत्पर रहना होगा। हालाँकि थोड़ी देर बाद राजा पटेरिया ने अपने इस बयान को लेकर एक और बयान जारी किया और क्या कुछ कहा वो आपको सुनाते हैं।
कि मोदी इलेक्शन खत्म कर देगा, मोदी धर्म जाति भाषा के आधार पर बांट देगा, दलितों को, वनवासी आदिवासियों को और अल्पसंख्यकों का भावी जीवन खतरे में है। संविधान यदि बचाना है तो मोदी की हत्या करने के लिए तत्पर रहो। हत्या इन
कल मंडलम सेक्टर के कार्ड वितरण में पवई के दौरान एक वीडियो जारी हुआ है जिसमें मुझे बताया गया है कि मैं ने बोला कि मोदी की हत्या कर दो। मैं गांधी को मानने वाला आदमी हूँ, गांधी की मानने वाला आदमी हत्या की बात नहीं कर सकता। वो वीडियो गलत तरीके से पेश किया गया है। मेरा कहने का आशय था कि राजनीतिक चुनाव क्षेत्र में उनको पराजित दिला के इस देश का संविधान बचाओ, अल्पसंख्यकों का, दलितों का और आदिवासियों की रक्षा करने के लिए, बेरोजगारी हटाने के लिए मोदी को पराजित करना आवश्यक है। मेरा उद्देश्य हत्या के को लेकर गलत।
वहीं मैनपुरी में व्यापार मंडल के पदाधिकारियों ने जिला मुख्यालय पहुंचकर उत्तर प्रदेश शासन के निर्देश पर प्रदेशव्यापी जीएसटी सर्वे छापे को रोके जाने को लेकर मुख्यमंत्री के नाम डीएम को ज्ञापन सौंपा। बता दें, मैनपुरी व्यापार मंडल के पदाधिकारी जिला मुख्यालय पहुँचे थे और यहाँ इन्होंने मुख्यमंत्री के नाम संबोधित ज्ञापन उप जिलाधिकारी को सौंपा। ज्ञापन में उन्होंने कहा कि प्रदेशव्यापी जीएसटी सर्वे छापे के कारण व्यापारी वर्ग वो ग्रस्त है, परेशान है। जीएसटी अधिकारियों की तरफ से बेवजह छापे मारे जा रहे हैं, जिससे व्यापारी वर्ग जो है वो डर, डर के माहौल में जी रहा है और इसी को लेकर उन्होंने सीएम के नाम डीएम को ज्ञापन सौंपा है और मांग की है कि जीएसटी के अधिकारियों की तरफ से जो बेवजह के छापे मारे जा रहे हैं वो ना मारे जाएँ।
इसमें जो जीएसटी के नाम पर सर्वे छापे करके जो उत्पीड़न व्यापारियों का किया जा रहा है इन अधिकारियों के द्वारा, तो उसके विरोध में हम लोग आज यहाँ ज्ञापन देने आए हैं।
पीछे से करो ना शूट यार कर
और कल भी यहाँ शहर में कुछ दुकानों पे उन्होंने जाके सर्वे किया, तो हम लोग स्वयं पहुँच गए थे वहाँ, हमारे नगर अध्यक्ष जी, मैं और भी नगर महामंत्री, तमाम पदाधिकारी वहाँ पहुँच के जीएसटी जो अपने डिप्टी कमिश्नर जी हैं, बात की मैंने, तो उनका कहना था कि मैं जो है कोई किसी प्रकार का उत्पीड़न नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको लगता है तो आप मेरे ऑफिस आके बात कर सकते हैं। तो मैं सभी व्यापारियों को भी आश्वस्त करना चाह रहा हूं कि अगर किसी को ये लगता है कि कोई उत्पीड़न हो रहा है तो हम लोग हर व्यापारी के साथ हैं।
महाराज जी का कोई भी इस प्रकार का निर्देश नहीं किसी व्यापारी का उत्पीड़न किया जाए। और हम लोग ये ज्ञापन देने इसलिए आए कि जिले का मालिक जिलाधिकारी होते हैं। जिलाधिकारी के माध्यम से ये कहना चाहते हैं जो जीएसटी के अधिकारी हैं वो शालीनता से नियम के अनुसार और व्यापार मंडल एक व्यापारियों की संस्था है, उसको विश्वास में लेकर के अगर कोई जांच करनी है तो व्यापार मंडल के हमारे प्रदेश के उपाध्यक्ष आदरणीय कुशवाहा जी हैं, हमारे धीरू जी हमारे व्यापार मंडल के जिलाध्यक्ष हैं। हम लोग सब लोग हैं, हम लोग कभी भी व्यापारी का काम जो है वो सरकार का सहयोग करने का होता है।
वहीं यूपी के मुजफ्फरनगर में करीब एक दर्जन परिवारों के 80 सदस्यों ने एक साथ इस्लाम धर्म छोड़कर हिंदू धर्म में वापसी की। ये लोग रामपुर जिले के रहने वाले हैं, धोबी और दलित वर्ग के बताए जा रहे हैं। मुजफ्फरनगर के बघरा ब्लॉक स्थित योग साधना आश्रम के महाराज यशवीर ने गंगा जल से शुद्धिकरण कराकर सभी के गले में जनेऊ धारण कर गायत्री मंत्र उच्चारण के साथ यज्ञ में आहुति डलवाकर इन सभी लोगों की हिंदू धर्म में वापसी कराई है। इस्लाम छोड़कर हिंदू धर्म में वापसी करने वाले लोगों ने आजम खान पर गंभीर आरोप लगाया है। जी हां, रामपुर से विधायक रह चुके आजम खान पर उन्होंने गंभीर आरोप लगाए हैं और कहा है कि 12 साल पहले आजम खान ने जबरन हिंदू धर्म से उनका धर्म परिवर्तन कराकर मुस्लिम बनवाया था। आरोप यह भी है कि इन लोगों की जमीन और जायदाद, जमीन और जायदाद भी आजम खान के गुर्गों ने हड़प ली थी, जिससे परेशान होकर इन सभी लोगों ने मुस्लिम धर्म छोड़कर हिंदू धर्म में अब घर वापसी की है। योगी सरकार में जिस तरीके से माफियाओं पर, दबंगों पर कार्रवाई की जा रही है, भ्रष्ट नेताओं पर, उससे इन लोगों में हिम्मत आई और इन्होंने इस्लाम छोड़कर हिंदू धर्म में वापसी की है। तो लखनऊ से बड़ी अपडेट आपको देते हैं। यजना, यजदान बिल्डिंग पर प्राधिकरण की बड़ी कार्रवाई की गई है। जी हां, यजदान बिल्डिंग पर प्राधिकरण की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। बाबा योगी का यजदान बिल्डिंग पर बुलडोजर चला है। जी हां, यजदान बिल्डिंग पर प्राधिकरण की बड़ी कार्रवाई की गई है। योगी का बुलडोजर चला है यजदान बिल्डिंग पर। जी हां, योगी सरकार का बुलडोजर चलाया गया है यजदान बिल्डिंग पर। प्राधिकरण की टीम यजदान बिल्डिंग को लेकर जमींदोज कर रही है। जी हां, प्राधिकरण की जो टीम है वो बिल्डिंग को जमींदोज करने में जुटी हुई है, मौके पर पहुँची है। तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से प्राधिकरण की जो कार्रवाई है वो की जा रही है और योगी सरकार का बुलडोजर चला है। यजदान बिल्डिंग पर बिल्डिंग को जमींदोज किया जा रहा है। भारी संख्या में प्राधिकरण के अधिकारी और पुलिस टीम मौके पर मौजूद है। लखनऊ से बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं। हजरतगंज क्षेत्र में स्थित यजदान बिल्डिंग पर कार्रवाई की जा रही है, जिस पर बाबा का, योगी बाबा का बुलडोजर चला है। एक्सक्लूसिव आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। लखनऊ की ये तस्वीरें हैं जहाँ पर यजदान बिल्डिंग पर प्राधिकरण की टीम का बुलडोजर चला है, योगी सरकार का बुलडोजर चला है। प्राधिकरण की टीम यजदान बिल्डिंग को जमींदोज कर रही है, मौके पर पहुँची है। भारी संख्या में प्राधिकरण के अधिकारी वो मौजूद हैं यहाँ पर, प्राधिकरण की पूरी टीम यहाँ पर मौजूद है, पुलिस टीम मौजूद है। पुलिस की मौजूदगी में ये कार्रवाई प्राधिकरण की तरफ से की जा रही है और यजदान बिल्डिंग को जमींदोज किया जा रहा है। तो लखनऊ से बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं। यजदान बिल्डिंग पर प्राधिकरण की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। यहाँ पर योगी सरकार का, जी हाँ, योगी बाबा का बुलडोजर चला है यजदान बिल्डिंग पर। तस्वीरें आप देख सकते हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें इंडिया वॉइस पर। प्राधिकरण की टीम यजदान बिल्डिंग को जमींदोज कर रही है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें इंडिया वॉइस पर और लखनऊ से अपडेट आपको दे रहे हैं। यजदान बिल्डिंग पर प्राधिकरण की बड़ी कार्रवाई की जा रही है। प्राधिकरण की टीम के तमाम अधिकारी यहाँ पर मौजूद है। पुलिस की मौजूदगी में प्राधिकरण की टीम कार्रवाई कर रही है। बिल्डिंग को जमींदोज किया जा रहा है। हजरतगंज क्षेत्र में स्थित बिल्डिंग है ये यजदान बिल्डिंग, जी हां, जिस पर कार्रवाई की जा रही है। हजरतगंज, हजरतगंज क्षेत्र में ये बिल्डिंग स्थित है यजदान की, जिस पर प्राधिकरण की टीम द्वारा कार्रवाई की जा रही है। योगी सरकार का, योगी बाबा का बुलडोजर चला है यजदान बिल्डिंग पर। बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं लखनऊ से। यजदान बिल्डिंग पर प्राधिकरण की टीम द्वारा बड़ी कार्रवाई की गई है, बुलडोजर चलाया जा रहा है। जी हां, बिल्डिंग को जमींदोज किया जा रहा है। प्राधिकरण की टीम यजदान बिल्डिंग को लेकर जमींदोज कर रही है। भारी संख्या में मौके पर अधिकारी और पुलिस की टीम मौजूद है। इसी खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ चंदन वर्मा जुड़ गए हैं। चंदन, योगी बाबा का बुलडोजर चला है यजदान बिल्डिंग पर, बिल्डिंग को जमींदोज किया जा रहा है, क्या कुछ जानकारी है?
बिल्कुल मैं आपको बता दूँ, जोन छह में ये जो है यजदान बिल्डिंग जो ये नजूल की जमीन पर बनी हुई थी, इस पर एक बार जो है प्राधिकरण का फिर एक बार बुलडोजर चलाया।
जी।
हालाँकि इस पे जो है जब इससे पहले जब कार्रवाई हुई थी तो ये लोग हाईकोर्ट पहुँच, हाईकोर्ट ने इस पे स्टे लगा दिया था। वहीं सैटरडे को हाईकोर्ट ने जो है लखनऊ विकास प्राधिकरण के एक लिखित लेके आपको जिस तरह से कार्रवाई करनी है, अगर आपको जमींदोज करना है तो आप इसको जमींदोज करें, और अगर आपको जो है जिस तरह से भी कार्रवाई करनी तो उसी क्रम में जो है आज बाबा का बुलडोजर जो है यजदान बिल्डिंग पर पहुंचा है और यजदान बिल्डिंग को आज जमींदोज किया जाएगा।
जी। चंदन
जी पूजा।
चंदन, इस कार्रवाई से पहले क्या नोटिस दिया गया था बिल्डर को या फिर अचानक से प्राधिकरण की टीम पहुँची है और ये कार्रवाई की गई है?
देखिए, अगर पूजा नोटिस की बात की जाए तो नोटिस इनको इससे पहले भी कई बार दिया जा चुका है, 2017 में भी इनको नोटिस दिया जा चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी ये जो है नजूल की जमीन पर ये यजदान बिल्डर जो है इसने जो ये अपार्टमेंट बना के खड़ा कर दिया था। हालाँकि इस पर लखनऊ विकास प्राधिकरण लगातार इनको नोटिस दे रहा था, उसके बावजूद भी ये अपनी मनमानी से बाज नहीं आ रहे थे। उसके बाद जो है यजदान बिल्डर पर एक बार अभी जल्दी में ही कार्रवाई हुई थी, उसके बाद जो है हाईकोर्ट ने इस पे
चंदन, यहाँ पर एक बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि जब बिल्डिंग की मंजूरी किसने दी बनने की, जब इतनी बड़ी बिल्डिंग बनकर तैयार हो गई है तब प्राधिकरण की नींद खुली है और कार्रवाई के लिए जागा है?
हाँ बिल्कुल पूजा, जिस तरह से जो है लखनऊ विकास प्राधिकरण अगर बात की जाए तो लखनऊ विकास प्राधिकरण में इसमें इस, इस बिल्डिंग में जो है सबसे बड़ा जो सवाल खड़ा होता है वो लखनऊ विकास प्राधिकरण पर ही खड़ा होता है। जब बिल्डिंग बनकर तैयार हो गई तो जो है उसके बाद जो है आज ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की जा रही है।
जी।
अब अगर बात की जाए तो इसमें जब जिस टाइम ये बन रही थी उस समय के जो अधिकारी थे उन पर भी जो है एक कार्रवाई जो है होनी चाहिए।
चंदन, बिल्डर की तरफ से क्या कुछ सफाई पेश की जा रही है, क्योंकि इतनी बड़ी बिल्डिंग तैयार हो गई है तब ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की जा रही है और इतनी बड़ी बिल्डिंग को तैयार करने के लिए पहले से मंजूरी होती है, पूरी व्यवस्था होती है, मंजूरी ली गई थी क्या?
ये सपा सरकार में ये जो है यजदान बिल्डर ने ये बिल्डिंग का जो है नजूल की जमीन पर बना दिया था। हालाँकि अगर बात की जाए बिल्डर की तो बिल्डर जो है अभी तक जो है बिल्डिंग पे अपनी नहीं पहुँचे हुए हैं, वो भी कहीं ना कहीं मीडिया से बचते हुए दिखाई दे रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल तो पूजा ये खड़ा होता है कि जो इस बिल्डिंग में जो लोग सम्मिलित थे, जो अधिकारी थे, जिनके सह पर ये बिल्डिंग बनकर तैयार हो गई, उस पर जो है शासन और प्रशासन की किस तरह से देखने को मिलती है, सबसे बड़ी बात पूछ जी।
जी। जी, बिल्डर के खिलाफ क्या कुछ कार्रवाई की जा रही है, क्योंकि अवैध बिल्डिंग पर अब ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की जा रही है और कहीं ना कहीं ये भी भ्रष्टाचार की ही इमारत है जो बिल्डर ने यहाँ पर खड़ी की है।
हाँ बिल्कुल पूजा, मैं आपको बता दूँ जिस तरह से ये जो ये इमारत है, इमारत तो गिराई जा रही है, उसके बाद जो है बिल्डर के खिलाफ किस तरह की कार्रवाई होती है वो भी देखने वाली बड़ी बात होगी। अभी तक हालाँकि बिल्डर के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की गई है, सिर्फ बिल्डिंग पर ही ध्वस्तीकरण किया जा रहा है। अब देखने वाली बड़ी बात होगी किस तरह से जो है बिल्डर पर कार्रवाई की जाती है। जी।
जी चंदन, देखना होगा कि आगे किस तरीके से इस मामले की जाँच की जाती है, बिल्डर पर क्या कार्रवाई होती है। बहुत बहुत शुक्रिया चंदन इस अपडेट के लिए आपका। तो यजदान बिल्डिंग पर प्राधिकरण की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। यजदान बिल्डिंग पर योगी सरकार का बुलडोजर चला है। इंडिया वॉइस पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहाँ पर प्राधिकरण की टीम बिल्डिंग को जमींदोज करने के लिए पहुँची है और बिल्डिंग को ध्वस्त किया जा रहा है। ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की जा रही है। प्राधिकरण की तरफ से पुलिस की टीम यहाँ पर मौजूद है, प्राधिकरण के अधिकारी यहाँ पर मौजूद हैं, जिनकी मौजूदगी में यजदान बिल्डिंग की ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की जा रही है।
वहीं रायबरेली में प्रसादपुर चेयरमैन विनोद कौशल का अभद्र भाषा का प्रयोग करते हुए एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में चेयरमैन विनोद कौशल बीजेपी विधायक सालोन अशोक कोरी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग करते नजर आ रहे हैं। वीडियो वायरल होने के बाद विधायक के समर्थकों में भारी आक्रोश है। जी हां, रायबरेली से बीजेपी विधायक को चेयरमैन ने उनकी अब उनके लिए अभद्र भाषा का प्रयोग किया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वहीं इस वीडियो के वायरल होने के बाद उनके समर्थकों में भारी आक्रोश है और वो नाराजगी जता रहे हैं इसको लेकर। तो चेयरमैन का बीजेपी विधायक के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग करते ये वीडियो वायरल हुआ है। सोशल मीडिया पर ये वीडियो जमकर वायरल हो रहा है और इस वीडियो के वायरल होने के बाद जो विधायक के समर्थक हैं उनमें भारी आक्रोश है।
नहीं।
ये बात ये दिन याद रहेगा। विधायक बन के घूम रहे हैं।
ठीक है ठीक है।
कष्ट हो रहा है मुझे भाई साहब। मैं अपना घर नहीं बनवा रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ साढ़े तीन बजे पैसा आएगा। मैं किसी से उधार नहीं लेना चाह रहा था।
भैया एक घंटा है जब तक उनकी गाड़ी यहाँ खड़ी हो तब तक पैसा वैसे आ जाए। उनकी गाड़ी आवे में लागत समय लागे एक घंटा से कम ना लागे लोड हो जाम।
वहीं हमीरपुर में बस्ती से बाइक लेकर चोर फरार हो गए हैं। बड़ी अपडेट आपको बता रहे हैं, बस्ती से बाइक लेकर चोर फरार हो गए हैं। वहीं चोरी की ये पूरी वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। हमीरपुर से अपडेट आपको दे रहे हैं, जहां पर एक बस्ती में बाइक लेकर चोर फरार हो गए हैं दिन दहाड़े, और चोरी की ये जो वारदात है वो सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है और उसी के आधार पर पुलिस जो है आरोपियों की तलाश में जुटी जुटी हुई है। हमीरपुर के मौदाहा थाना क्षेत्र के गांधी विद्यालय के पास का ये पूरा मामला बताया जा रहा है, जहां पर चोरों ने दिन दहाड़े चोरी की बड़ी बड़ी वारदात को अंजाम दिया है और चोरी की ये जो वारदात है वो सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। हमीरपुर के मौदाहा थाना क्षेत्र के गांधीनगर विद्यालय के पास का ये मामला बताया जा रहा है, जहां पर चोर दिन दहाड़े एक बाइक को लेकर फरार हो गए। वहीं ये जो वारदात है चोरी की, चोरों की ये जो करतूत है वो सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई और जिसके आधार पर पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। वहीं हापुड़ के पिलखुवा कस्बे में एक दर्दनाक वाकया सामने आया है, जहां पांच साल के एक मासूम की चादरों के बंडल के नीचे दबकर मौत हो गई। पांच साल के शहादत का शव मिलने से पूरे परिवार में सनसनी फैली है। वहीं पूरे परिवार का रो रो कर बुरा हाल है। तो हापुड़ की ये तस्वीरें हैं जहां पे एक मासूम की दर्दनाक मौत हो गई है। शव मिलने से पूरे इलाके में सनसनी फैली हुई है।
आज ऐसे पता लगा जी हमें, जब चार दिन हो गया हमें ढूंढते ढूंढते ऐसा नहीं मिला यो तो मैं बच्चों से कहने लगा अपने लड़कों से, मैं ऐसा माल को धो लो और मैं तुम धो के चले जाइए, फिर मैं निपटा लूँ अपना आप। नो ठीक है पापा। तो ये माल भरना जो शुरू करा इन्होंने बस से तो जब ये गठियों के नीचे निकला, जब पता पड़ी जी हमें। अन्य चार दिन से हम ढूंढते रहे, बस दिमाग में ये खो गया या कोई उठा के ले गया। बस ये रही दिमाग में, चार दिन से माल ढूंढ नहीं रहा बाहर इस बच्चे के उसमें। आज ऐसे पता।
वहीं झारखंड प्रदेश कांग्रेस की नई कार्यकारिणी के गठन के साथ ही पार्टी में घमासान तेज हो गया है। नई कार्यकारिणी के गठन हुए दो दिन भी नहीं हुए कि प्रदेश कांग्रेस के कुछ नेताओं ने नई कार्यकारिणी से इस्तीफा दे दिया, जिसके बाद से पार्टी में विवाद तेज हो गया। हालाँकि पार्टी की तरफ से सभी नेताओं और कार्यकर्ताओं को संगठन के विरुद्ध कदम उठाने पर लगाम लगाने की पहल की गई है। पार्टी के नेताओं का कहना है कि राज्य में नई कमेटी का गठन लंबे समय बाद हुआ है, ऐसे में लोगों को उम्मीदें थोड़ी ज्यादा हैं, धीरे-धीरे सभी शिकायतों को दुरुस्त कर लिया जाएगा। तो छह साल बाद झारखंड में प्रदेश कांग्रेस कमेटी की घोषणा हुई है। वहीं घोषणा के बाद से ही नेताओं ने विवाद घमासान तेज हो गया है। कुछ नेताओं ने इस्तीफा दे दिया है। संगठन का कहना है कि छह साल बाद कांग्रेस कमेटी का ऐलान हुआ है और जो कमियाँ हैं वो धीरे-धीरे दुरुस्त की जाएँगी। लोगों को उम्मीदें थोड़ी ज्यादा थी और जो भी कमियाँ हैं उनको धीरे-धीरे दुरुस्त किया जाएगा। तो क्या सरकार बंद कर देगी 2000 के नोट? जी, बीजेपी के सांसद सुशील मोदी ने सदन में सरकार से 2000 के नोट को बंद करने की मांग की है। राज्यसभा में सोमवार को सुशील मोदी अपनी बात रखते हुए दावा किया उन्होंने कि 2000 रुपए के नोटों का आपराधिक गतिविधियों और अवैध व्यापार में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हो रहा है, लिहाजा सरकार को इसे चरणबद्ध तरीके से बंद कर देना चाहिए। आपको बता दें कि बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और बीजेपी नेता सुशील कुमार मोदी ने राज्यसभा में यह मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा कि बाजार में गुलाबी रंग के 2000 रुपए के नोटों का दर्शन दुर्लभ हो गया है। अब एटीएम से निकल नहीं रहे हैं 2000 रुपए के नोट और अफवाह है कि अब ये वैध भी नहीं रहा। आपको याद होगा कि मोदी सरकार ने 8 नवंबर 2016 को नोटबंदी की घोषणा की थी। उस वक्त 2000 रुपए के नोट जारी किए गए थे।
तो दो एक हजार का नोट बंद हो गया तो दो हजार के नोट के प्रचलन का कोई औचित्य नहीं है। और अब तो सरकार डिजिटल ट्रांजैक्शन को भी बढ़ावा दे रही है, इसलिए मेरा सरकार से आग्रह है कि फेज्ड मैनर में 2000 के नोट को ग्रेजुअली और विड्रॉ कर लिया जाना चाहिए। जनता को मौका दिया जाना चाहिए साल दो साल का कि जिनके पास भी वैध तरीके से 2000 का नोट है, उस नोट को वो एक्सचेंज कर सकते हैं और एक निश्चित समय सीमा के बाद जो है उस नोट के प्रचलन की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि 2000 का नोट यानी ब्लैक मनी, 2000 का नोट मतलब होर्डिंग। इसे अगर ब्लैक मनी को बंद करना है तो 2000 के नोट।
वहीं मैनपुरी थाना क्षेत्र के भिटोरा गाँव में दबंगों ने बीजेपी के पक्ष में मतदान न करने पर फायरिंग कर दी। इस फायरिंग में एक महिला के पैर में गोली लग गई और वो गंभीर रूप से घायल हो गई। घायल महिला को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं घटना को लेकर अब तक पुलिस को कोई भी तहरीर नहीं दी गई है। मैनपुरी से ये खबर आपको बता रहे हैं, बीजेपी के पक्ष में मतदान न करने पर फायरिंग का मामला सामने आया है। दबंगों ने फायरिंग की है बीजेपी के पक्ष में मतदान न करने पर और इस दौरान एक महिला के पैर में गोली लगी है, जिसके बाद उसे गंभीर रूप से अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसका उपचार चल रहा है। वहीं अभी तक इस मामले को लेकर पुलिस में कोई तहरीर नहीं दी गई है। बहराइच जनपद में भारत नेपाल सीमा पर बने अंतर्राज्यीय रोडवेज बस स्टैंड का उद्घाटन प्रदेश सरकार के परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह ने किया। इस दौरान उन्होंने सपा पर जोरदार हमला बोला और कहा कि जब आजमगढ़ और रामपुर का किला धस ध्वस्त हुआ तो चाचा भतीजा साथ हो गए, केवल एक किला मैनपुरी के रूप में बचा लिया। और अगर मैनपुरी की बात की जाए तो जनता ने वहाँ सपा को वोट नहीं किया, बल्कि मुलायम सिंह यादव को श्रद्धांजलि दी है। उसी श्रद्धांजलि की बदौलत सपा को मैनपुरी में जीत हासिल हुई है, जिसको सपा अपनी जीत मान रही है।
चाचा भतीजा क्यों आए? चाचा भतीजा ये आए कि जनता की ताकत के कारण आए। जब आजमगढ़ और, और रामपुर की उनकी सियासत ध्वस्त हो गई, मैनपुरी अंतिम किला बचा हुआ था, तो ये डर करके एक हुए हैं। और आप ये भी आप मैनपुरी की जीत उनकी जीत नहीं है, वो मुलायम सिंह जी की लोगों ने श्रद्धांजलि दिया, वो उनके नेता थे, उनके प्रिय नेता थे, इसलिए उन्होंने उनसे श्रद्धांजलि मांगा, लोगों ने उनको श्रद्धांजलि के रूप में वोट दिया। उन्होंने कभी ये नहीं मांगा कि समाजवादी पार्टी को वोट दीजिए, लोगों ने कहा कि भाई मुलायम सिंह जी को श्रद्धांजलि दीजिए, तो उसको उन्होंने दिया। तो एकता है, एकता बनी।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। लगातार खबरों के लिए देखते रहिए इंडिया वॉइस।